स्रीमति बिपलोट हाकुर जी मानिये उपधेक्ष जी धन्यवाद मैं ये राश्पत्री के अभिवाशन पर धन्यवाद प्रस्ताव के लिए खड़े हुई हूई पर मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि मैं धन्यवाद किस बात का करूँ कहां से शुरू करूँ मुझे लगता है आप अब चुप रहिए मुझे लगता है कि एक कुछल गरहनी एक अपना ट्रंक उसको पेंट करके अपनी पुरानी चीज़े उसमें डाल देती है यही सभी भाशन में है कुछ नया नहीं है वही उजवला है वही दीन दियाल है और वही पे जो है मिशन की बाते हो रही है बेरोजगारी की कोई बात नहीं है महंगाई की कोई बात नहीं है क्योंकि इनको उसकी चिंता ही नहीं है ये नौजवानों के लिए कुछ करना ही नहीं चाहते आज विद्यार थी जो पूरे देश में जंडा लेके खड़े हैं उनको अपने भविशे का फिकर है कि हम डिगरी तो ले लेंगे पर नोक्रिय कहां से लाएंगे क्योंकि इस अभी भाशन में उसका कोई जिखर ही नहीं है ये अभी भाशन ऐसे लगता है जैसे मॉंगरीलाल के सपने दिखाए जा रहे है मुंगारी लाल के 2014 में भी दिखाये थे अभी भी दिखाये रहे हैं अभी राना जी बोलके गए राने की जी कॉंग्रियस भी मैनिफेस्टों देती थी हमने करके दिखाया है आज अगर आप गरीबी की रिखा से नीचे देखे तो लोगों का हुआ है अरे आज यहां बैठे ह हुए हो हवाई जहादों में चलते हो और उन में चलते हो किस ने दिये किस ने बनाए आई स्कूल कालेज उनिवर्सिय किस ने बनाए आई आई टी किस ने बनाए एमेमेंटी किस ने बनाए जिसमें आज आज आप दिखाई दे रहे हो क्या किया है छे साल में केवल भारत को तोड़ने की कोशिश की है भारत को बैटने की कोशिश की है और कुछ नहीं किया है मास वही करो आज आप लोग आज आप लोग इस देश को इस तरह से बाढ़ना चाहते है कुछ नहीं है ना महिलाओं के लिए है आज पूरी महिलाएं जो है इस चिंता में हैं कि हमारा भविश्य ठीक है हम सुरक्षित है वहाँ उनको कुछ दिया नहीं जा रहा और मैं ये कहना चाहूंगी कि मैं पूछना चाहती हूँ क्योंकि आप बहुत इत्यास के बगे है मुहम्मद गौरी को किसने बुलाया था किसने कहा था दिली में आकबरन करने के लिए कौन जैचंद था कौन जैचंद था महराना परताब जब हल्दी के घाटी में लड़ रहे थे किस राजाए ने उसकी मदद की अकबर के किलाब में बैठ जाए बैठ आ चुप करके बैठो सुना प्लीज आप चियर को एड्रेस करें मेर्डम प्लीज इस तरह की भासा ये एक भील जाती के लोगों ने एक भील जाती के लोगों ने महराना परताब का साथ दिया था कहां थे तब आज बात करते है देश को अज़ाद कराने के लिए अहिंसा का पार्ट बढ़ाया आप क्या जाने है इंसा जो लाठी लेके तो ट्रेनिंग देते है आज लाठी की जगा बंदूर और निवाल बर आ गए है और हमने सिखाया आपको इंसा आपने सिखाया है जनतों को इंसा नफरत और प्लीज आप अप शेयर को एड़ेस करें और आज तो मैं उपध्यक्ष जी देश द्रोही की भी परिभाशा पूछना चाहती क्या है देश द्रोही की परिभाशा किसको देश द्रोही कहते है मुझे याद है जब कॉम्मिनिस पार्टी ने भारत की अजादी को नहीं माना था चार साल के लिए बेर्ण कर दी थी लेकिन उनको देश द्रोही नहीं कहा था नहरू ने सरकार ने देश द्रोही नहीं कहा था पंडित नहरू के खिलाफ लोक सबा में वाजबाई जी बोलते थे उनको देश द्रोही नहीं कहा था आज कोई भी आपके परधान मंतरी के खिलाफ आपके ग्रेह मंतरी के खिलाफ उनकी नीतियों के खिलाफ बोले वो देश द्रोही हो गया है उनको जेल में डाल दो उनको पकड़ लो छे साल के बच्चों को भी नहीं आप तो छोड़ रहे आप क्या करेंगे आपके पास कोई आपके पास ना तो कोई कर्यकरम है ना आपके पास भारत के लिए कोई नया सोच है कुछ नहीं है केवल एक सोच है कि कैसे इस देश को तोड़ा जाए सतर साल में अलुपाधियक जी हमने पाकिस्तान का इतना नाम नहीं लिया था जितना ये छे सालों में ले रहे हैं हमारी महानाइका ने पाकिस्तान के दो हिस्से कर दिये थे बांट दिया था और ये आज पाकिस्तान के नाम से ड्रा रहे हैं और वैसे कहते हैं, हम बहुत मजबूत हैं, हर बात के लिए पाकिस्तान, हर बात के लिए पाकिस्तान, क्यों भई, क्या है वो, आपका कुछ लगता है, हाँ, जरूर लोहर में, लोहर में जरूर ब्रियानी खाने गए थे, कॉंगरस नी खिलाती, बिना बुलाए गए थे, और यह कहना चाहूंगी कि इस भारत को मत तोड़िये बड़े मुश्किल से पटेल नहरू ने एक कठा किया है आप तोड़ रहे हैं आप नहीं कहते हैं आप तोड़ रहे हैं इसके इसका विभाजन कर रहे हैं लोगों को बांड रहे हैं आप चेयर को एड्रेस करें आपस में चल मैं तो यह कह रहे हुँ कि इस देश को मत बाढ़ किये इस देश के टुकडे मत किजिए नफरत मत पिलाएं भेंजी चुप रही हुआ अपने बारी में बोल ले न जो बोलना होगा अब चुप करके बेटी रही है अब देश के टुकडे मत कीजिए आज जो हम ऐस थे आपका इसी सीए ने आज जो आपका एक ही देश था पाकिस्तान आपसे नराज चाईना आपको कुछ नहीं समझता नेपल भी आपसे खफा हो गया है अएक बंगला देश था जिसको भी आपने इस ये नराज कर दिया थ decía आज वो भी सोच ने, उसके चार मंत्रियों ने अपना प्रोग्राम कैंसल किया, एक उसमें कि इस देश में ऐसी बाते हो रही है, इतना ज्यादा, आप कहते हैं कि यूनियन, यूर्पन यूनियन को हक नहीं है, बोलने का प्रस्ताव लाने का, तो उनके MP क्यों ले आये थे, आपने खुद उनको इन्वाइट किया है, आपने खुद इसको इंडरनेशनल बनाया है, आपने खुद इनको दूसरे लोगों को इसके उपर दखल देने के लिए बुलाया है, और उने नहीं बुलाया, जब तक हमारी सरकारे थी, किसी के हिम्मत नी पढ़ती थी, हमारे द दो जी, मार दो जी, ख़डा दो जी, यही आपकी तोकरी है, यही आपकरने जा रहे हैं, इसलिए मैं आप लोगों से कहती हो, कि इस देश को मत बांटिये, इस देश की एकता को बनाए रखिए, इस देश में जो भी यहां है, आज वो सदीओं से रह रहिए हैं, अब ही नह उनके बारे में क्या बोलना है हम तो सेकुलर हम तो धर्म को मानते हैं किस धर्म की बात आप करते हैं किस राम की बात करते हैं जिसने अपनी मर्यादा को रखने के लिए जंता की बाते सुजी थी उस जंता की बात सुनके उसने सीता को बन्वास भेज दिया और आप लोग बात तक नहीं करना चाहते हैं किस राम राजय की बात करते हैं किसको पूझते हैं मंदिर बनाईए जरूर बनाईए लेकिन उनके अधर्शों को भी मानिए उनकी बताई हुई बातों को भी मानिए सिर्फ केवल कहने से बात में बनती है उन्जे उन्जे भाषन देने से नहीं बात बनती है इसलिए मैं यही कहूंगी कि इस देश को मत बांटिये एक रहने दीजिए यह नफरत मत पिलाईए यह आपके लिए भी और हमारे लिए भी बहुत